स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास ग्यारह के रसायन विज्ञान अभ्यास छः, अभ्यास का नाम है ऊष्मागतिकी में आज हम लोग पढ़ेंगे विशिष्ट ऊष्मा के प्रकार। विशिष्ट ऊष्मा कितने प्रकार के होते हैं आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इस परिभाषा को अपने कॉपी में अच्छे से नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो पहले हेडिंग को नोट कर लेंगे कि विशिष्ट ऊष्मा के प्रकार। विशिष्ट ऊष्मा कितने प्रकार के होते हैं? तो विशिष्ट ऊष्मा जो होते हैं वह दो प्रकार के होते हैं। पहला का नाम है स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा, इसको क्या प्रदर्शित करते हैं? सीपी से। किससे? सीपी से। और दूसरा जो होता है स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा, इसको किससे प्रदर्शित कर-, सीवी से। तो यहाँ सीपी और सीवी दो ध्यान देना है, एक स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा है और एक स्थिर आयतन पे जो है विशिष्ट ऊष्मा है। अब हम लोग पढ़ेंगे स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा किसे कहते हैं। अब इसके परिभाषा को समझ लेंगे। तो अब यहाँ पे जो है हेडिंग को नोट कर लेंगे, स्थिर दाब पर, स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा, स्थिर दाब पर जो है विशिष्ट ऊष्मा किसे कहते हैं? इसको जो है सीपी से प्रदर्शित करते हैं। किससे? सीपी से। तो बहुत आसान परिभाषा है, बस थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, परिभाषा आपको क्या होगा, याद हो जाएगा। तो सीपी का मतलब होगा स्थिर दाब। ध्यान दीजिएगा यहाँ स्थिर दाब लिखा है, तो स्थिर दाब पर, किस दाब पर? स्थिर दाब पर किसी पदार्थ के एक ग्राम द्रव्यमान का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होता है उस ऊष्मा को ही क्या कहा जाता है? स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। तो यहाँ पे परिभाषा लिख लेंगे, जो स्थिर दाब रहेगा तो यहाँ लिखेंगे स्थिर दाब पर, किस दाब पर? स्थिर दाब पर, स्थिर दाब पर, दाब पर किसी पदार्थ के, किसी पदार्थ के, पदार्थ के एक ग्राम, कितना? एक ग्राम द्रव्यमान, एक ग्राम क्या लिखेंगे? द्रव्यमान, एक ग्राम द्रव्यमान का ताप, एक ग्राम द्रव्यमान का ताप एक डिग्री सेल्सियस, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, बढ़ाने पर आप जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, की आवश्यकता होती है, जितनी ऊष्मा की क्या होती है, आवश्यकता होती है, उसे क्या कहते हैं, स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। तो यहाँ लिख लेंगे स्थिर दाब पर क्या कहते हैं, विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, ऊष्मा कहते हैं। इसे, इसे सीपी से प्रदर्शित करते हैं, सीपी से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। कितना आसान है, बस थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिए, परिभाषा क्या कर लेंगे आप सभी विद्यार्थी बना सकते हैं। बस स्थिर दाब है तो स्थिर दाब पर किसी पदार्थ के एक ग्राम द्रव्यमान, द्रव्यमान कितना होना चाहिए, एक ग्राम द्रव्यमान का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। इसे सीपी से प्रदर्शित करते हैं। और इसका मात्रक क्या होता है, तो कल की वीडियो में जो है विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक बताया गया था, वही मात्रक जो है इसका भी होगा स्थिर दाब पर विशिष्ट ऊष्मा। तो विशिष्ट ऊष्मा किसे कहते हैं वह कल की वीडियो में बताया गया था, तो जरूर कल वाला वीडियो अगर आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, उस वीडियो को जरूर आप सभी विद्यार्थी देख लीजिएगा। अब अगला जो इसका प्रकार क्या था, स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा। तो यहाँ परिभाषा लिखेंगे अब, स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा। अब इसका परिभाषा तो आप सभी विद्यार्थी बना ही लेंगे, बस एक शब्द बढ़ाना है, परिभाषा जो है बन जाएगा। जो ऊपर परिभाषा जो देख रहे हैं वही परिभाषा सेम रहेगा, लेकिन एक शब्द को क्या करना है, बदलना है। तो यहाँ लिखेंगे स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा, इसको किससे दिखाएंगे, सी भी से। किससे दिखाएंगे, सी भी से प्रदर्शित करते हैं। तो अब इसकी परिभाषा कैसे बनेगा, तो यहाँ पर दे, थोड़ा देखिए, स्थिर ये दाब है, अब ये दाब को बस हटा दीजिए, परिभाषा क्या होगा, बन जाएगा। तो बस कैसे लिखेंगे, स्थिर आयतन पे, किस आयतन पर, स्थिर आयतन पर। तो यहाँ लिखेंगे परिभाषा में स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर, परिभाषा को अपने कॉपी में जरूर नोट करते चलिए। तो स्थिर आयतन पर किसी किसी पदार्थ किसी पदार्थ के एक ग्राम, किसी पदार्थ के एक ग्राम एक ग्राम द्रव्यमान, एक ग्राम क्या है? द्रव्यमान, एक ग्राम द्रव्यमान का ताप, द्रव्यमान का ताप एक डिग्री सेल्सियस, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, की आवश्यकता होगी आवश्यकता होगी। सेम परिभाषा है, परिभाषा को मिलाते चलिएगा, बस एक शब्द को हटाया गया है। क्या लिखे हैं? जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है स्थिर आयतन पर, बस जहाँ स्थिर दाब है वहीं पे क्या लिखेंगे? स्थिर आयतन। तो स्थिर आयतन पर क्या कहते हैं? विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, ऊष्मा कहते हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं? तो इसे सी भी से, सी भी से प्रदर्शित करते हैं, सी भी से प्रदर्शित करते हैं। तो परिभाषा जो है समझ में आ रहा होगा, बहुत आसान परिभाषा यहाँ पे बताया जा रहा है। तो परिभाषा को पहले बनाना सीखिए, कैसी परिभाषा को बनाया जाता है। अब अगला जो हम लोग पढ़ेंगे, गैस के मोलर या ग्राम अणुक विशिष्ट ऊष्माएँ। तो अब क्या है, यहाँ परिभाषा पे लिख लेंगे, गैस के, गैस के मोलर, गैस के जो है मोलर, मोलर या ग्राम, ग्राम अणुक विशिष्ट ऊष्मा, ग्राम अणुक जो है विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा। अब इसकी परिभाषा को नोट करेंगे, गैस के मोलर या ग्राम अणु का जो है विशिष्ट ऊष्मा किसे कहते हैं। अब इसकी परिभाषा क्या है, बहुत ही आसान इसका भी परिभाषा है। बस जहाँ पर एक ग्राम द्रव्यमान बोलते थे, ऊपर जो परिभाषा देख रहे हैं एक ग्राम जो द्रव्यमान था, तो वह एक ग्राम द्रव्यमान न बोल करके अब हम लोग क्या बोलेंगे, किसी गैस के एक मोल का ताप, कितने मोल का, एक मोल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होता है उसे गैस के मोलर या ग्राम अणु को विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। बस परिभाषा में क्या है, अब यहाँ न स्थिर ताप बोलेंगे न स्थिर आयतन बोलेंगे, सिर्फ कितना बोलेंगे, किसी गैस का एक मोल। तो यहाँ परिभाषा को नोट कर लीजिए, किसी गैस, किसी गैस का, किसी गैस का, गैस के लिख लीजिए, गैस के एक मोल का ताप, कितने मोल का, एक मोल का ताप, एक मोल का ताप एक डिग्री सेल्सियस, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, एक डिग्री सेल्सियस क्या करेंगे, बढ़ाने पर, बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, ऊष्मा की आवश्यकता होती है, आवश्यकता होती है, आवश्यकता होती है, होती है उसे, उसे गैस के, उसे गैस के, उसे गैस के मोलर, गैस के मोलर या ग्राम अणुक, ग्राम अणुक विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, कहते हैं। तो परिभाषा कितना आसान है, बस थोड़ा सा परिभाषा में अंतर है। बस यहाँ किसी गैस के एक मोल का ताप, कितने मोल का, एक मोल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे गैस के मोलर या ग्राम अणुक विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। और ये मोलर विशिष्ट ऊष्मा कितने प्रकार के होते हैं, तो मोलर विशिष्ट ऊष्मा जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। या देखिए यहाँ लिख सकते हैं मोलर, मोलर विशिष्ट ऊष्मा, मोलर विशिष्ट ऊष्मा, मोलर जो है विशिष्ट ऊष्मा दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। अब पहला का नाम क्या है, तो पहला का नाम नोट कर लेंगे। अब पहला का नाम है और यहाँ दूसरा, तो पहला का नाम स्थिर दाब पर, अभी हम लोग स्थिर दाब पर हम लोग पढ़े हैं, स्थिर दाब पर और स्थिर आयतन पर अभी हम लोग ऊपर पढ़े हैं, लेकिन ये स्थिर दाब पर क्या रहेगा, मोलर विशिष्ट ऊष्मा रहेगा, और स्थिर आयतन पे जो है मोलर विशिष्ट ऊष्मा रहेगा। बस मोलर शब्द जोड़ना है। तो अब क्या बन जाएगा यहाँ पर, स्थिर स्थिर दाब पर, स्थिर दाब पर जो है विशिष्ट उष, स्थिर दाब पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, क्या लिखेंगे? मोलर विशिष्ट ऊष्मा बोल देंगे। और अगला जो होगा स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा। तो परिभाषा सेम है, बस थोड़ा सा आप लोग को क्या करना है, ध्यान देना है। तो स्थिर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आयतन पर, स्थिर आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, मोलर विशिष्ट ऊष्मा। तो अब इस दोनों का परिभाषा भी समझ लेते हैं कि इनका विशिष्ट ऊष्मा का परिभाषा क्या है, दोनों का परिभाषा जो है समझ लिया जाए। तो अब पहला हेडिंग नोट कर लेंगे। अब यहाँ हेडिंग नोट कर लेंगे, स्थिर, स्थिर दाब पर, दाब पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, स्थिर दाब पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा। पहले हम लोग क्या पढ़ते थे, केवल स्थिर दाब पर पढ़ते थे, लेकिन अब क्या है, स्थिर दाब पर जो है मोलर विशिष्ट ऊष्मा। तो अब इसकी परिभाषा क्या है, अब इस परिभाषा को समझ लेते हैं, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। तो ये स्थिर दाब है तो स्थिर दाब रहेगा, तो क्या लिखेंगे, स्थिर दाब पर, क्या लिखेंगे, स्थिर दाब पर, दाब पर किसी गैस के, बस यहाँ स्थिर दाब बोलेंगे, परिभाषा पुराना ही बोलना है, किसी गैस के, किसी गैस के एक मोल, कितने मोल, एक मोल का ताप, एक मोल का ताप कितना डिग्री, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, बढ़ाने पर आवश्यक ऊष्मा, बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, की आवश्यकता होती है, आवश्यकता होती है, होती है, उसे, उसे स्थिर दाब पर, स्थिर दाब पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, मोलर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, ऊष्मा कहते हैं। तो परिभाषा समझ में आ गया होगा। बस स्थिर दाब पर किसी गैस के एक मोल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे स्थिर दाब पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे स्थिर आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा। स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, मोलर विशिष्ट ऊष्मा। तो इसका परिभाषा तो आप सभी विद्यार्थी जरूर बना सकते हैं। क्या करना है, बस ऊपर जो परिभाषा है वही परिभाषा को लिखना है, लेकिन दाब के जगह पे क्या लिखना है, आयतन लिखना है। क्या लिखना है, आयतन। जो स्थिर दाब है तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर किसी गैस के, स्थिर आयतन पर किसी गैस के, किसी गैस के एक मोल, एक मोल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, सेम परिभाषा है, यह परिभाषा और यह परिभाषा को मिलाते चलिएगा, सेम है, बस एक शब्द को बढ़ाना तो है। स्थिर यहाँ दाब की जगह पे आयतन कर लीजिए, परिभाषा सेम है। तो स्थिर आयतन पर किसी गैस का एक मोल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, जितनी ऊष्मा की, ऊष्मा की आवश्यकता होती है, आवश्यकता होती है, होती है, उसे, उसे स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा, स्थिर आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, मोलर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, ऊष्मा कहते हैं। तो परिभाषा समझ में आ गया होगा, बहुत आसान परिभाषा जो है बताया गया। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी ज़रूर कमेंट कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के पास ज़रूर शेयर जरूर कर दीजिए। तो आज का वीडियो जो है इतना ही रहेगा। कल के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मेयर का सूत्र का निगमन, मेयर ने क्या सूत्र बनाए थे, कल के वीडियो में इसका निगमन करके बताया जाएगा। तो आज का पढ़ाई इतना ही, मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।